मुझे बहुत सारे question आ रहे हैं कि offer letter कब मिलेगा, कितने दिनों में मिलेगा, मिलेगा, नहीं मिलेगा तो यह video जो मैंने बनाया है, एक offer letter का क्या process होता है, वो मैं आपको एक explain करूँगा ठीक है, और interviews के बारे में भी, interviews के उस duration पे होते हैं, वो भी मैं बताऊंगा तो लाइक, share and subscribe, तो दोस्तों सबसे पहले तो आपका जैसे resume मालो की, आपका sonist हो गया उसके आद आपको interview calls आते हैं, और normal company में जहें, generally दो round technical होगा और एक round आपका HR होगा, किसी किसी company में एक round technical और HR हो जाता है, ठीक है और उसके बीच में जहें, HR के पहले एक managerial round भी होता है, तो दो round technical, एक manager, एक HR या फिर एक round technical, एक manager, एक HR, mostly दो round technical होता है, ठीक है, तो अब एक बार को आप मालो की, आपका जैसे टेकनिकल भी हो गया, और उसके बाद, अच्छा, यह जो भी first round, second round interview होता है, उसमें बहुत सारी कंपनिया कोसिस करती है, कि interview जो second round, जैसे आपने first round clear कर लिया, तो वो कोसिस करते हैं, कि second round भी जह है, वो एक दो दिन में हो जाए, वो बहुत जादे डिले नहीं करते, वो भ आपने manager round भी दे दिया, HR round भी दे दिया, तो उसके बाद process यह होता है, कि जो भी candidate selected होते हैं, ठीक है, उनको based on their experience, और उनका previous salary और दो चार और factors है, उस पे उनका एक rough CTC जो है, वो HR तयार करता है, और जो कि उनके predefined range में होता है, जैसे मैं software इंजिना को 4-6 के बीच में ही द ठीक है, तो वो एक rough CTC candidate को भेजते हैं, और वो rough CTC भेजने में करीब 3-4 दिन या 5 दिन का time लगता है, जैसे रफ CTC भेजा और rough CTC candidate को भी लगा कि यह मेरा ठीक है, ठीक है, तो वो approval भेजते हैं कि नहीं, यह CTC मेरा ठीक है, तो उसके बाद HR जो further, हमें लगता है कि जो एक approval चाहिए होता है, मालो किसी candidate ने जो है, range जो है, 6 लाग किया है, लेकिन 7 लाग मांग लिया, और range लेकिन 6 की है, तो HR को एक special approval चाहिए होता है, उनके पता है कि candidate बहुत अच्छा है, तो फिर special approval नहीं भी चाहिए, तो even normal offer के लिए भी इनको बहुत सारे approval लेने पड़ते है, वो अगर आपका selection हो गया, तो used और HR round के बाद, CTC के, rough CTC confirmation के बाद, आप मान के चलो कि one week time जो है, कम से कम लगेगा, तो overall जो timing है, मैं कहूंगा कि HR round के बाद आप समझ लो कि 2 से, 2 हफते का process है, आपको positive signal मिलने सुरू हो जाएंगे, दो हफते के अंदर है, चार से, उसके बाद आपका offer later release होगा, और जिनका offer later release होगा, उनको यह नहीं समझ चाहिए कि उन्होंने interview खराब दिया, इसका मतलई में ही है, कि आप company के criteria पर फिट नहीं बैट रहे हो सकता है, आपकी salary जादे हो, हो सकता है, आपका experience जादे हो, और आप believe नहीं करेंगे, बहुत बार ऐसा होता है, कि इंटर्यू देने के बाद भी आपको कोई feedback नहीं दिया जाता है, और अचानक 6 मिने बाद company को requirement होती है, तो हो सकता है, 6 मिने बाद आपको बुलाए कि हाँ आपका हो गया है, तो rare cases में यह भी देखा गया है, तो usually 2-3 week, like, share and subscribe रोस्तो, मेरे movies, reviews को भी like, share and subscribe, thank you